तो एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का मौसम समाचार की इस खास पेशकश में। दोस्तों, चक्रवाती तूफान ताउते के कहर मचाने के बाद अब फिर देश पर एक और विनाशकारी चक्रवाती तूफान यास का खतरा मंडराने लग गया है। भारत मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी के मुताबिक यह विनाशकारी चक्रवाती तूफान 26 मई को बंगाल और उड़ीसा से टकराएगा। इसको लेकर पश्चिम बंगाल और उड़ीसा के लिए हाई अलर्ट जारी कर दिया है। तो दोस्तों, आप इस तूफान से जुड़ी संपूर्ण जानकारी पाना चाहते हो तो वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहें और साथ ही आपसे एक आग्रह रहेगा कि इस चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक और शेयर ज़रूर करें ताकि अन्य लोगों को भी इसकी खबर मिल जाए। भारतीय मौसम विभाग आईएमडी के मुताबिक बंगाल की खाड़ी में बने कम दबाव के क्षेत्र को देखते हुए चक्रवाती तूफान यास के 26 मई को बंगाल और ओडिशा के तट से गुजरने की आशंका है। इससे निपटने के लिए एनडीआरएफ और एसडीआरएफ ने पश्चिमी बंगाल और ओडिशा में अपने दलों की तैनाती शुरू कर दी है। उधर मौसम विभाग का कहना है कि 26 और 27 मई को साइक्लोन यास देश के पूर्वी तटीय इलाकों में दस्तक दे सकता है। इसके लिए अभी तक महाराष्ट्र और गुजरात में जो एनडीआरएफ टीमें तैनात थी, उन्हें अब हवाई मार्ग से पश्चिम बंगाल और उड़ीसा में भेजा जा रहा है। ओडिशा और पश्चिम बंगाल में तूफान का असर होने के अलावा अंडमान निकोबार द्वीप समूह और पूर्वी तट के जिलों में तेज और भारी बारिश हो सकती है, जिससे बाढ़ के हालात उत्पन्न हो सकते हैं। वहीं उधर पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी ने भारतीय नौसेना एवं भारतीय तट रक्षक बल से स्थिति से निपटने के लिए तैयार रहने को कहा है। तूफान की चेतावनी मिलते ही बंगाल के दीघा, हल्दिया और आसपास के इलाकों में सुरक्षा बढ़ा दी गई है। लगातार प्रशासनिक बैठकें भी की जा रही हैं और लोगों को समुद्र से दूर रहने की हिदायत दी गई है। यास तूफान को लेकर ओडिशा के मुख्य सचिव एस सी मोहपात्रा ने वरिष्ठ अधिकारियों के साथ बैठक की। बैठक के बाद उन्होंने मीडिया से रूबरू होते हुए कहा है कि यदि चक्रवात यास का राज्य पर कोई प्रभाव पड़ता है तो राज्य सरकार ने किसी भी स्थिति से निपटने के लिए कमर कस ली है। उधर केंद्र सरकार ने भी आंध्र प्रदेश, ओडिशा, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल और अंडमान निकोबार द्वीप समूह से यह सुनिश्चित करने को कहा है कि स्वास्थ्य केंद्रों पर आवश्यक दवाओं तथा संसाधनों का भंडार रखा जाए ताकि यास तूफान के दौरान किसी भी आपात स्थिति से निपटा जा सके। चक्रवाती तूफान यास इसी महीने के आखिर में देश के पूर्वी तटीय क्षेत्रों में दस्तक दे सकता है। भारतीय मौसम विभाग ने यास तूफान की जानकारी देते हुए कहा है कि आज 22 मई को उत्तरी अंडमान सागर और आसपास की पूर्व मध्य बंगाल की खाड़ी में कम दबाव का क्षेत्र बनने की संभावना है।
आपको बता दें कि आने वाले चक्रवाती तूफान यास को लेकर भारतीय मौसम विभाग आईएमडी का कहना है कि यह विनाशकारी तूफान देश के उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, बिहार, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, झारखंड, गुजरात समेत कई राज्यों को अपनी चपेट में लेगा, जिससे इन राज्यों में भारी नुकसान होने की आशंका है। वहीं इस विनाशकारी आपदा से निपटने के लिए राज्य सरकारों ने भी अभी से तैयारियां शुरू कर दी हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में तूफान से जुड़ी संपूर्ण जानकारी आपको दे दी गई है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और आगे से आगे इस वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोगों को भी यह जानकारी मिल जाए। धन्यवाद।